मिटने को तैयार हो जाता है बीज जब, तब जाकर कहीं वो बाहर निकलता है। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त Kavi Aadi Ganesh. Hindi Sahitya Ka Sankshipt Itihas पार्ट है आज 14 चौदहवां। इससे पहले हमने तेरह वीडियो कर लिए हैं, नहीं देखे तो Hindi Sahitya Ka Sankshipt Itihas इस नाम से प्लेलिस्ट है, उसमें तेरह वीडियो डाले हुए हैं, वो प्लेलिस्ट जाकर आप ज़रूर देखें। ये किताब है अपनी, इससे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। ये स्कूल में ग्यारह बारह के लिए कॉमन रूप से चली आ रही है, तो आपको बोरियत महसूस हो सकती है थोड़ी सी, लेकिन ये किताब 1st grade हो चाहे 2nd grade हो, चाहे आप नेट की भी परीक्षा क्यों ना दे रहे हो, चाहे आप K V S, N V S, D S S P किसी की भी परीक्षा दे रहे हो, हिंदी साहित्य इतिहास को लेकर ज़्यादातर सवाल है जो इस बुक से मिल जाएंगे आपको। और ये एक नींव की ईंट का काम करेगी ये किताब। बहुत शानदार किताब है। जो जो चीज़ें मैं आपको नोट करवाता चलूँ जिनको <coughs> कि ये महत्वपूर्ण है, लिख लीजिए आप, तो वो आप साथ साथ लिखते रहें, अच्छे तरीके से नोट्स बना लें ताकि अच्छे से आप लोगों का रिवीजन भी बाद में हो सके। मैं अपने तरफ तरफ से बेस्ट दे रहा हूँ, अब आपको अच्छा लगता है नहीं लगता वो आप जानते हैं। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक किया करें, शेयर किया करें, और पहली बार ही देख रहे हैं चैनल पर मेरे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लीजिए ताकि हर वीडियो की सूचना मिलती रहे। तीन बजे वाली क्लास देख लेना आप। ग्राम श्री जो कविता है पंत साहब की, उसको अच्छे से विस्तार से समझाया गया है। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, Kavi Aadi Ganesh हिंदी नाम से टेलीग्राम चैनल है। तो प्रारंभ करते हैं 14 नंबर क्लास आज के Hindi Sahitya Ka Sankshipt Itihas के अंदर, और आज हम बात करेंगे निर्गुण प्रेमाश्रयी शाखा की। इससे पहले हमने ज्ञानाश्रयी जो शाखा है उसकी हमने बात की थी, कबीर साहब वगैरह की, ठीक है, दादू साहब वगैरह की, रैदास जी की, मलूक दास जी की, उन सब की। तो निर्गुण प्रेमाश्रयी शाखा देखिए, भक्ति आंदोलन इतना व्यापक और मानवीय था कि इसमें हिंदुओं के साथ मुसलमान भी आए। सूफी यद्यपि इस्लाम मत के अनुयायी थे, किंतु अपने दर्शन एवं साधना पद्धति के कारण भक्ति आंदोलन में गणनीय, उनकी भी गणना है जो की जाती है, सूफियों की भी। इस्लाम एकेश्वरवादी है। तो देखिए यहाँ से बिल्कुल सिंपल सी पंक्ति है, सिंपल से शब्द हैं, लेकिन यहाँ सब पूछ ले इस्लाम है नश्वर, एकेश्वर, तो ये सारी की सारी चीज़ें दोनों दोनों ही नहीं, कहीं से भी कुछ भी सवाल बन सकता है। तो इस्लाम एकेश्वरवादी है, किंतु सूफी साधकों ने अनहलक अर्थात मैं ब्रह्म हूँ की घोषणा की। नोट कर लीजिए, सूफी साधकों ने, यहाँ से लिख लीजिए एरो लगा के, सूफी साधकों ने अनहलक अर्थात मैं ब्रह्म हूँ की घोषणा की। तो पूछ लिया जाए अनहलक की घोषणा किसने की? सूफी साधकों ने। एक सवाल ये बन गया। अनहलक से तात्पर्य है या अनहलक का अर्थ है मैं ब्रह्म हूँ। ठीक है मामला, तो कुछ भी सवाल बन सकता है। और यह बात अद्वैतवादियों से मिलती जुलती है। सूफी साधना के अनुसार मनुष्य के चार विभाग हैं। लिखिए एरो लगा के, सूफी साधना के अनुसार मनुष्य के चार विभाग हैं। कौन कौन से? पहला नफस यानी इंद्रिय, दूसरा अक्ल यानी बुद्धि या माया, तीसरा क्लब यानी हृदय, और चौथा है रूह है यानी आत्मा। ये चार विभाग बताए हैं मनुष्य के, किसने? सूफी साधना के अकॉर्डिंग। नफस, अक्ल, क्लब और रूह है। ठीक है मामला, लिख लीजिए ये सब। यह साधना नफस और अक्ल को दबाकर क्लब की साधना से रूह की प्राप्ति पर बल देती है। ठीक है, सीधा सा बात है, आत्मा की ओर अग्रसर, परमात्मा की ओर अग्रसर होना है। हृदय रूपी दर्पण में परम सत्ता का प्रतिबिंब आभासित होता है और यह दर्पण जितना ही निर्मल होगा रूप उतना ही स्पष्ट होगा। जैसे कि कहा जाता है ना कि आईना जितना साफ होना, बिल्कुल क्लीन, उतना ही साफ आपका चेहरा दिखता है। ठीक है, वैसे ही आत्मा आपकी जितनी स्वच्छ हो कि मन जितना स्वच्छ होगा, हृदय जितना साफ होगा, कलुष से भरा हुआ नहीं होगा, उतना ही आप ईश्वर के निकट जाएंगे, आपको सब लोग अच्छे नजर आएंगे। अर्थात सूफी साधना भी हृदय की साधना है। ठीक है, और इसी से वह भक्ति है, इसी से वह भक्ति है। आचार्य शुक्ल ने इसीलिए जायसी आदि सूफी कवियों को कबीर, सूर, तुलसी की कोटि में क्या रखा था। यह बात भी महत्वपूर्ण है कि सूफी साधकों में भी प्राय निम्न वर्ग के लोग थे और इसमें जो है राबिया जैसी महिला साधिका प्रसिद्ध है। सूफी साधिका में नाम आ जाए तो राबिया है जो सूफी साधिका है, एरो लगा के लिख लीजिए, राबिया सूफी साधिका है। आगे देखिए, सूफी मत की संपूर्ण साधना प्रेमाश्रित रही है, प्रेम के ऊपर आश्रित रही है सूफी मत की संपूर्ण साधना। व्यक्ति साधना की उच्च भूमि में पहुंचने पर भी इनकी दृष्टि में लोक रक्षा और लोक रंजन के प्रति गहरा सरोकार बना रहा। परंपरा को स्वीकार करते हुए भी रूढ़ एवं जर्जर तत्वों की जकड़न को इन्होंने स्वीकार नहीं किया। परंपरा पर तो चले ही है, लेकिन जो कुछ रूढ़िवादिता, कुछ जर्जर तत्व थे ऐसे, उनकी जकड़न, उनके बंधन को इन्होंने स्वीकार नहीं किया है। अपने यहाँ पर अपने इन्हीं उदार एवं स्वच्छंद विचारों के कारण सूफी जो है कट्टर मुसलमानों के लिए क्या थे? काफिर थे। थोड़े से उदार विचार थे इनके सूफियों के, तो बिल्कुल जो कट्टर मुसलमान थे उनके लिए ये काफिर क्या थे? काफिर थे। भारत में आकर उदार सूफी मत यहाँ के दार्शनिक मतों एवं उनके सिद्धांतों का जो प्रभाव है वो ग्रहण किया और निरंतर विकासमान रहा। ये यही कारण है कि पैगंबरी एकेश्वरवाद से आरंभ सूफी साधकों की यात्रा सर्वात्मवाद, एकतत्ववाद, एकत्ववाद से होती हुई अद्वैतवाद तक है जो पहुंच जाती है। सूफी लोग मजहबी दस्तूर को अपने व्यापक मानवीय दृष्टि के कारण नहीं स्वीकारते। वे विधि मार्ग विरोधी नहीं थे। उन्हें कुरान के साथ साथ वेद और पुराण भी लोक कल्याण के मार्ग का प्रतिपादन करने वाले प्रतीत हुए। जैसे कट्टर मुसलमान क्या मानते हैं, बस कुरान के अतिरिक्त कुछ नहीं है। लेकिन सूफियों की कुछ उदार मनोवृत्ति थी, वो क्या मानते थे कि कुरान तो है ही उनका पवित्र ग्रंथ, उसको तो मानते ही थे, लेकिन उसके साथ साथ में वो ये भी मानते थे कि जो पुराण और लोक कल्याण के जो मार्ग है ना वो भी अच्छे हैं, उनसे भी, वेदों से भी लोगों का हित होता है, वो भी हितकारी हैं। सूफियों के अनुसार मानव सृष्टि का चरमोत्कर्ष है, मानव सृष्टि का चरमोत्कर्ष और वही ईश्वर के स्वरूप की पूर्ण अभिव्यक्ति है। मानव का परम लक्ष्य उसकी पूर्णता की प्राप्ति होना चाहिए। देखिए ये छोटी छोटी बातें यहाँ से सवाल बन जाते हैं कॉन्सेप्ट वाले। सूफियों के अनुसार, ये लाइन आप लिखना चाहे तो लिख लीजिए रो करके। सूफियों के अनुसार जो मानव है वो सृष्टि का चरमोत्कर्ष है, सबसे बेस्ट चीज़ मानव ही है और वही ईश्वर के स्वरूप के पूर्ण अभिव्यक्ति है। कौन? मानव ही। आगे देखिए, सूफी साधना का प्रवेश इस देश में बारहवीं शती में मोइनुद्दीन चिश्ती के समय से माना जाता है। एरो लगा के लिख लीजिए। सूफी साधना का प्रवेश जो है अपने यहाँ पर बारहवीं शती में मोइनुद्दीन चिश्ती के समय से माना जाता है। सूफी साधना के चार संप्रदाय प्रसिद्ध हैं। एरो लगा के लिख लीजिए। सूफी साधना के चार संप्रदाय, सूफी साधना के चार संप्रदाय। पहला है चिश्ती, दूसरा है सोहरावर्दी, तीसरा है कादरी और चौथा है नक्शबंदी। कई बार पूछा गया यहाँ से सवाल। तो सूफी साधना का प्रवेश तो बारहवीं शती में किसके द्वारा? मोइनुद्दीन चिश्ती के समय से माना जाता है। और सूफी साधना के चार संप्रदाय कौन कौन से हैं? चिश्ती संप्रदाय हो गया पहला, दूसरा सोहरावर्दी, तीसरा कादरी और चौथा नक्शबंदी। चिसो कान, देखो ची से चिश्ती, सो से सोहरावर्दी, का से कादरी और न से नक्शबंदी। तो चिसो कान, इस तरीके से आप इसका शॉर्ट बनाना चाहे तो बना लीजिए, वरना याद रह जाएगा चीज़ों का, क्योंकि ट्रिक वाला सिस्टम फेल हो जाता है। सहज रूप से कोई ट्रिक बन जाए तो बात अलग है, बाकी हर एक चीज़ की आप ट्रिक बनाने लगोगे तो फिर ट्रिकों में उलझ कर रह जाओगे। इससे अच्छा है कि नोट करते जाएं और बार बार रिवाइज करते जाइए। तो ये हो गई चार इनके संप्रदाय, <coughs> नक्शबंदी, नक्शबंदी, कादरी, सोहरावर्दी, चिश्ती, चिश्ती, सोहरावर्दी, कादरी, नक्शबंदी, दो चार बार बोलोगे जितने में याद हो जाएगा। वहीं आगे हम बात करें तो मुल्ला दाऊद तेरह सौ उन्यासी ईस्वी हिंदी के प्रथम सूफी कवि, नोट करके लिख लीजिए, मुल्ला दाऊद हिंदी के प्रथम सूफी कवि हैं। मुल्ला दाऊद हिंदी के प्रथम सूफी कवि हैं, ठीक है। सूफी कवियों की परंपरा उन्नीसवीं सदी तक मिलती है। तो बारहवीं सदी से तो प्रारंभ होता है सूफियों का सिस्टम सिलसिला, और उन्नीसवीं सदी तक इनकी परंपरा है जो देखने को मिलती है। हिंदी का सूफी काव्य अवधी भाषा में रचित मिलता है, ये भी लिख लीजिए। हिंदी का जो अधिकतर सूफी काव्य है वो अवधी भाषा में मिलता है। किस भाषा में? अवधी भाषा के अंदर मिलता है। सूफी मुसलमान थे, लेकिन उन्होंने हिंदू घरों में प्रचलित प्रथा, प्रचलित कथा कहानियों को अपने काव्य का आधार बनाया। देखिए कितनी अच्छी पंक्ति है और यहाँ सवाल बन सकता है। सूफी मुसलमान थे, लेकिन उन्होंने हिंदू घरों में जो प्रचलित कथा कहानियों को अपने काव्य का आधार बनाया। तो पूछ लिया जाए, सूफी मुसलमान तो थे लेकिन उन्होंने अपने काव्य का आधार किसे बनाया? तो हिंदू घरों में जो प्रचलित कथा कहानियाँ थी उनको अपने काव्य का आधार बनाया। तो कितना शानदार प्रश्न बन सकता है यहाँ से। लाइन है जो सिंपल है लेकिन सवाल है जो बन सकता है। और इसी तरह के सवाल आजकल पूछे जाते हैं प्रवृत्तियों की विशेषताओं के। उनकी भाषा और वर्णन में भारतीय संस्कृति रची बसी है और प्रेम की पीर की व्यंजना इनकी विशेषता है। नोट करके लिख लीजिए, प्रेम की पीर की व्यंजना सूफियों की प्रमुख विशेषता या सूफियों की विशेषता है। प्रेम की पीर की व्यंजना सूफियों की विशेषता है। आगे देखिए, नोट कीजिए, हेडिंग डालिए, प्रेमाख्यानक काव्य की परंपरा। प्रेमाख्यानक काव्य की परंपरा। भारतीय संस्कृति एवं साहित्य में जहाँ सीताराम के गार्हस्थिक दाम्पत्य भाव की परंपरा मिलती है, वहाँ उसके साथ साथ स्वच्छंद और साहसिक प्रेम की एक अन्य परंपरा ऋग्वेद से लेकर मध्ययुगीन साहित्य तक बराबर मिलती है। ऋग्वेद और महाभारत के अनेक आख्यान इस परंपरा के आदि स्रोत कहे जा सकते हैं। सूफी साधकों द्वारा रचित जो प्रेमाख्यान है उन पर भारतीय आख्यान परंपरा के साथ साथ फारसी की मसनबी शैली का भी पर्याप्त प्रभाव देखने को मिलता है और ये प्रभाव विषय वस्तु एवं शिल्प दोनों स्तर पर दिखा <coughs> दोनों स्तर पर दिखाई देता है। तो देखिए आपसे सवाल पूछा जा सकता है, एरो करके लिख लीजिए, एरो लगा के लिखिए, फारसी मसनबी शैली जो है वो फारसी की है। तो फारसी की कौन सी मसनबी शैली, इसका भी पर्याप्त प्रभाव देखने को मिलता है किन पर, सूफी रचनाओं के अंदर। हिंदू घरों की जो कथा कहानी है वो तो काव्य का आधार रही है, लेकिन जो फारसी की मसनबी शैली है ना, इसका भी पर्याप्त प्रभाव देखने को मिलता है साहब।
अच्छे से ईमानदारी से मस्त होकर सुनते जाइए, सारी चीज़ें खोपड़े में बैठती जाएगी और दोबारा जो चीज़ें नोट करें उनको रिवाइज कर लोगे तो मामला सेट है साहब। मुझे लग रहा है मज़ा आ रहा होगा आपको, आ रहा है तो कमेंट करके बताइए आ रहा है कि नहीं आ रहा। बोर होने की ज़रूरत नहीं है अपने तो बस बोर नहीं होना है, मीठे आम की तरह होते रहो, मीठे आम की तरह रहो, ताकि खुद को भी अच्छा महसूस होगा, खुद को भी अच्छी अच्छी फीलिंग आएगी और जो लोग आपसे संवाद करेंगे मीठे रहोगे तो वो लोग भी आपको सामने वाले भी पसंद करेंगे, जिस तरह आम को पसंद करते हैं। ऐतिहासिक या कल्पित व्यक्तियों के साथ किसी राजकुमारी, ऐतिहासिक या कल्पित व्यक्तियों के साथ किसी राजकुमारी श्रेष्ठी पुत्री, गणिका या अप्सरा की प्रेम कथा की परंपरा है जो प्राचीन है। तो व्यक्तियों के साथ किसी राजकुमार, श्रेष्ठ पुत्री, गणिका या अप्सरा की प्रेम कथा की ये परंपरा जो है प्राचीन रही है। यहाँ पर कालिदास ने मेघदूत में लिखिए साहब, नोट करके एरो लगा के लिख लीजिए। कालिदास ने मेघदूत में उदयन कथा कोविंद, उदयन कथा कोविद यानी कि उदयन की कहानी कहने में पटु जनों का उल्लेख किया है। तो कालिदास की जो मेघदूत में उसमें किसका उल्लेख मिलता है? उदयन तथा कोविद जनों का उल्लेख है जो मिलता है, उदयन तथा कोविद का उल्लेख मिलता है मेघदूत में कालिदास के में। वहीं हम आगे बात करें तो सोलहवीं शती के बनारसी दास ने अर्ध कथानक में लिखा है कि वे मधुमालती मृगावत पढ़ते थे। अब देखिए एरो लगा के लिख लीजिए, सोलहवीं शती के कौन? बनारसी दास। रचना कौन से इनकी? अर्ध कथानक। और इसमें क्या विशेष चीज मिलती है कि मधुमालती मृगावत पढ़ते थे वो, मधुमालती और मृगावत पढ़ते थे। कौन? बनारसी दास। किसमें लिखा है? अर्ध कथानक में। किस शती में? सोलहवीं शती में। ये लाइन लिख लीजिए एज इट इज, कहीं से भी कुछ भी बन सकता है। ये सूफी नहीं, शुद्ध लौकिक प्रेम काव्य थे, प्रेम कवि थे ये शुद्ध लौकिक प्रेम काव्य है। एक ही कहानी को आधार बनाकर मध्यकाल में अनेक रचनाओं ने कहा कि कहानी तो हो गई एक कि राज रामू और राशि, रामू और राशि समझ लो ये दो पात्र हैं, कहानी तो एक है, लेकिन इसी एक ही कहानी को लेकर अलग अलग रचनाकारों ने अपने काव्य है जो लिखे थे। ये मैंने ऐसे एग्जाम्पल दिया है, बाकी ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। मतलब एक स्टोरी को लेकर अलग अलग रचनाकारों ने अपनी भावनाएं व्यक्त की है, काव्य लिखे हैं। अनेक सूफी कवियों ने यह लिख दिया है कि आदि अंत जस कथा रही या पुनि हम खोली अरत जब कहा। अब ये किसने लिखा ये तो दिया हुआ नहीं है, लेकिन किस किन कवियों ने लिखा तो ये आप ध्यान में रखिएगा, सूफी कवियों ने लिख दिया है ये। इससे यही स्पष्ट होता है कि ये कथाएं पहले से शुद्ध लौकिक प्रेम कथाओं के रूप में प्रचलित थी। अनुमानतः जैन मतावलंबी रचनाकारों ने आदिकाल में भविष्यत कहा जैसी जो रचनाएं की है, भविष्यत कहा किसकी है कमेंट करके बताइएगा। आदिकाल में हमने <coughs> भविष्यत कहा की चर्चा की थी। वे भी लोक प्रचलित कथाओं पर आधारित है। जैसे सूफी कवियों ने उन्हें सूफी ढांचे में बांधा, वैसे जैन मतावलंबी कवियों ने उन्हें जैन धर्म के ढांचे में प्रस्तुत किया होगा। ऐसा राम कथा कृष्ण कथा के साथ भी देखने को मिलता है। लौकिक प्रेम कथाओं की परंपरा सूफी काव्य के समांतर चलती रही है। ईश्वरदास की सत्यवती कथा लिख लीजिए। ईश्वरदास की कौन सी रचना सत्यवती कथा को उसी परंपरा में माना जाना चाहिए। तो ईश्वरदास सामने लगाई लिख लीजिए सत्यवती कथा। कुशल लाभ का कौन? ढोला मारूरा दोहा, ये तो हमने पहले लिखवा दिया सोलहवीं सदी में, जिसमें ढोला एवं मारवणी की प्रेम कथा चित्रित है। प्रसिद्ध प्रेम आख्यानक है, ये प्रसिद्ध प्रेम आख्यानक है। कुशल लाभ की दूसरी रचना माधवानल कामकंदला है। इसी प्रेम कथा पर पंद्रह सौ सैंतालीस में आलम ने भी काव्य रचना की। सारंगा सदावृक्ष की प्रेम कथा पर अनेक रचनाएं मिलती है और यह कथा गद्य में भी मिलती है। इसी प्रकार किसी अज्ञात कवि ने दिल्ली के सुल्तान फिरोज शाह के पुत्र कौन कुतुबुद्दीन और साहिबा की प्रेम कथा पर कुतुब शतक की रचना की। ठीक है, तो आप यहाँ पर ये कवि का नाम नहीं दिया अज्ञात, लेकिन ये ध्यान रखिए कुतुब शतक की रचना किसकी कथा पर हुई है, तो कुतुबुद्दीन और साहिबा की प्रेम कथा पर। फिरोज शाह के पुत्र थे कुतुबुद्दीन और साहिबा, और उनकी जो प्रेमिका थी साहिबा, इनकी प्रेम कथा पर कुतुब शतक की रचना हुई है। कहने का आशय यह है कि सूफी काव्य के साथ साथ शुद्ध लौकिक प्रेम आख्यानों की परंपरा भी चलती रही। सूफी कवियों ने इसी आख्यान परंपरा का उपयोग किया और उसे सूफी सिद्धांतों के ढांचे में इस सफाई से गढ़ा कि कथा क्या हो गई, प्रतीकात्मक हो गई। प्रतीकात्मकता में दोहरापन होता है, वह प्रस्तुत और अप्रस्तुत दोनों अर्थ है जो देती है। हेडिंग डालिए साहब अब, प्रेमाश्रयी शाखा के प्रमुख कवि। यहाँ से बहुत सवाल बनेंगे। प्रेमाश्रयी शाखा के प्रमुख कवि सबसे पहला डालिए मुल्ला दाऊद, चौदहवीं शताब्दी, मुल्ला दाऊद। मुल्ला दाऊद या मौलाना दाऊद की रचना कौन सी? चंदायन से सूफी प्रेमाख्यानक काव्य परंपरा का आरंभ माना जाता है। एरो लगा के लिखिए कि मुल्ला दाऊद या फिर मौलाना दाऊद की रचना कौन सी? चंदायन। इससे सूफी प्रेमाख्यानक काव्य परंपरा का क्या माना जाता है? आरंभ माना जाता है। और साथियों, अगर मेरे साथ आप जुड़े रहे तो आपको यकीन दिलाता हूँ, ये पुस्तक कंप्लीट होने के बाद, जो कि बेस है हिंदी साहित्य का एक ज़बरदस्त बेस है, यहाँ से मोस्टली सवाल सारे पूछ लिए जाते हैं इस इसी पुस्तक से। ये पुस्तक होने के बाद में मैं आपको छोटे छोटे वीडियोज में टुकड़ों में ऐसी ऐसी सारगर्भित चीज़ें दे दूंगा जहाँ से सीधे सवाल है जो आपको साहित्य इतिहास के और मिल जाएंगे। अतिरिक्त अगर और कुछ पूछा गया, या यूँ कहूँ कि इसी किताब को और अलग से शॉर्ट नोट के अंदर मैं आपको रिवाइज भी बाद में करवा दूंगा, तो आप इस किताब को अच्छे से बेस बनाइए एक बार। चंदायन का रचना काल तेरह सौ उन्यासी है। इसका मुल्ला दाऊद की जो ये रचना है, मुल्ला दाऊद रायबरेली ज़िले में डलमऊ के थे और वहीं चंदायन की उन्होंने क्या की रचना की थी। और यह काव्य बहुत लोकप्रिय एवं सम्मानित था। दिल्ली के मखदूम शेख तकउद्दीन रब्बानी जन समाज के बीच इसका पाठ किया करते थे। देखिए अब सवाल बन सकता है, जो मुल्ला दाऊद की रचना चंदायन, उसका कौन पाठ किया करते थे? दिल्ली के मखदूम थे शेख तकीउद्दीन रब्बानी। ये प्रमुख है इसीलिए इनका नाम दिया, बाकी तो और भी करते होंगे इसका पाठ। चंदायन पूर्वी भारत में प्रचलित लोरिक, उसकी पत्नी मैना और उसकी विवाहिता प्रेमिका चंदा की प्रेम कथा पर आधारित है। ठीक है, बीच बीच में चंदा को इस काव्य में भी पद्मावत की भांति क्या अलौकिक सत्ता का प्रतीक बताया गया कहीं कहीं। चंदायन की भाषा क्या परिष्कृत अवधि <coughs> अवधि है, एरो लगा के लिखी है। चंदायन की भाषा की कौन से ग्रंथों की भाषा भी अक्सर पूछी जाती है कि ब्रज है, एक अवधि है, कौन सी है। तो चंदायन की भाषा जो है परिष्कृत अवधि है, लिख लीजिए आप, जिससे लगता है कि चौदहवीं शताब्दी तक अवधि काव्य भाषा के रूप में परिष्कृत और प्रतिष्ठित हो चली थी। चंदायन के छंद से एक दोहा उद्धृत है, ये लिख लीजिए, मुल्ला दाऊद साहब का है कि पियर पात और चंदायन से लिया गया, तो दोनों चीज़ याद रखिएगा। पियर पात जस बन जर रहे हूँ कांप कुंभलाई, और विरह पवन जो डोले हूँ टूट परे हूँ गहराई। आगे देखिए कुतुबन साहब, पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी। कुतुबन चिश्ती वंश के शेख बुरहान के शिष्य थे। तो पूछ लिया जाए कुतुबन के गुरुजी का क्या नाम, तो साहब शेख बुरहान उस्ताद का नाम, ठीक है। और ये चिश्ती वंश के थे और जौनपुर के बादशाह हुसैन शाह के आश्रित थे। चौपाई दोहे के क्रम में कुतुबन ने मृगावती की रचना पंद्रह सौ तीन चार में की थी। एरो लगा के लिखिए, एरो लगा के यहाँ से लिए, कुतुबन ने मृगावती की रचना पंद्रह सौ तीन चार में की। कुतुबन ने मृगावती की रचना पंद्रह सौ तीन चार में की। और ये सोहरावर्दी पंथ के ज्ञात होते हैं। पंथ की पूछ लिया जाए कुतुब जो ये कुतुबन है किस पंथ के माने जाते हैं? सोहरावर्दी के, ठीक है। और इसमें चंदनगर के राजा गणपति देव के राजकुमार और कंचनपुर के राजा रूप मुरारी की कन्या मृगावती की प्रेम कथा का वर्णन है। मृगावती जो है ये रचना कुतुबन की, इसमें किसका वर्णन है? चंदनगर के राजा गणपति देव के राजकुमार कौन? कंचनपुर राजकुमार <coughs> देव के राजकुमार और कंचनपुर के राजा रूप मुरारी की कन्या कौन? मृगावती की प्रेम कथा का वर्णन है और मृगावती के नाम पे इसका नाम ये रखा गया है। इसमें नायक मृगी रूपी नायिका पर मोहित हो जाता है और उसकी खोज में निकल पड़ता है। अंत में शिकार खेलते समय सिंह द्वारा मारा जाता है। ये रचना अनेक कथानक रूढ़ियों से युक्त है। इसकी भाषा प्रवाहमयी है। इस काव्य की परिणति शांत रस में दिखाई गई है। रुक्मिणी पुनि वैसई मरी गई, कुलवंती सतसो सती भई। ये लिख लीजिएगा एक पंक्ति, और कुतुबन और मृगावती करके लिख लीजिएगा सामने। बाहर वह भीतर वह वो ये घर बाहर को रहे न जोई, विधि कर चरित न जाने आनु, जो सिरजा सो जाही निहानु। तो साथियों, आज की इस वीडियो में हम ये दाऊद साहब को, कुतुबन साहब को यहीं तक देखेंगे। अगले, क्योंकि जायसी वगैरह ये थोड़ा वर्णन विस्तृत है तो अगले वीडियो में देखेंगे। वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिए ताकि हर वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। और कई साथी कमेंट करते हैं कि सर क्लास थोड़ी बड़ी कीजिए, तो देखिए साथियों इसके तिरपन चौपन पेज नंबर पर आ गए हम, फिफ्टी थ्री फिफ्टी फोर पर, और वन फोर्टी फाइव के तकरीबन इसके पेज है, मतलब सौ के तकरीबन इसके पेज रहे हैं, ऐसे समझ लो आप, सौ भी नहीं रहे, नाइन्टी फाइव। तो हम थोड़ा थोड़ा रोजाना के दो दो तीन तीन पेज भी करेंगे तो अपनी ये किताब है जो मुश्किल से महीने भर में कंप्लीट हो जाएगी, आराम से कंप्लीट हो जाएगी। कभी चार चार कर लेंगे, क्योंकि इतन जितना दो दो तीन तीन पेज करेंगे उतना आप नोट डाउन कर लोगे। फिर दूसरे दिन जब भी क्लास देखोगे उससे दस मिनट पहले भी आप उस एक पन्ने को देखोगे, जो भी चीज़ें नोट की, तो आपकी चीज़ें अच्छे से याद हो जाएगी। और एक साथ ही मैं एक एक घंटे की क्लास भी लगाने को लगा सकता हूँ, उसमें क्या दस पेज हो गए कंप्लीट, तो ये किताब पंद्रह दिन में कंप्लीट हो जाती है अगर ऐसे ही करते तो हम। तो दस पेज लिख करवा दिए एक साथ, तो फिर आपको भी चीज़ें हैं जो खोपड़ी में, खोपड़ी की भी एक लिमिट होती है, खोपड़ी परत दर परत चीज़ों को रखने की, एक साथ ठूंस दोगे सारा मामला तो फिर वो निकलेगा नहीं या कचरा हो जाएगा। तो थोड़ा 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 अभी विज्ञप्ति आने में थोड़ा सा समय लगेगा, दस पंद्रह दिन लगेंगे, तब तक काफ़ी कुछ चीज़ें अपनी ये कवर हो जाएगी। तो जुड़े रहें और जोड़ते रहें। मैं अपने तरीके से जो मुझे तरीका बेस्ट लगता है आप लोगों के लिए उसी अनुसार आपको अध्यापना जो करवा रहा हूँ। फिर भी आपके और कुछ सुझाव हो तो कमेंट करके बताइएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को जोड़े ताकि सबकी मदद हो सके। जय हिंद। फिर मिलता हूँ। तीन बजे वाली क्लास नहीं देखी तो देख लीजिएगा।